हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपको पुलिस कॉल करे, पुलिस अगर आपको कोई भी पुलिस स्टेशन से कॉल कर सकता है within the territory of India, तो you have the right to ask that police officer whether FIR was registered in your name or not और complaint was registered in your name or not. अगर पुलिस बोलता है कि आपका अगेंस्ट में कंप्लेन और एफआईआर रजिस्टर्ड है, बट अगर पुलिस आपको 41A का तहत, 41A अंडर सीआरपीसी का तहत अगर आपको नोटिस ऑफ अपीयरेंस अगर प्रोवाइड नहीं करता है तो आपको पुलिस स्टेशन जाने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यूजुअली ऐसा देखा जाता है कि जो कि हमारा इंडियन सोसाइटी में ये काफ़ी पहले से वो है, लेकिन अभी थोड़ा चेंजेस आया है। पुलिस स्टेशन का नाम सुनते ही approx in between sixty to seventy percent लोग तो घबरा जाता है। तो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि हमने कुछ गलती किया ही नहीं है तो हमें क्यों घबराना है। सो, थोड़ा सा अवेयर होइए। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, काफ़ी सारा न्यूज़ में भी लॉ का रिलेटेड चीज़ें आता है, यूट्यूब में भी काफ़ी सारा वीडियोस वगैरह है। और अगर हम अंडर 41 ए का नोटिस मिलने के बाद भी अगर हम नहीं जाते हैं तो हम लोग को अरेस्ट किया जाएगा। सो, लेकिन ये भी होता है कि पुलिस आपको कई कई बार ऐसा भी कॉल करके बुला सकते हैं कि आप थाने में आइए, you just have to come here, ऐसा करके भी काफ़ी सारा अरेस्ट होता है। लेकिन in every matter you don't have to directly go to police station. थोड़ा बहुत अपना लॉयर से भी कंसल्ट कीजिए कि whether I will go or not. क्या पता आपका अगेंस्ट में कुछ हीनियस क्राइम वगैरह हो रखा हो या कुछ 420 का मामला हो, तो इन ऐसा केसेस में आपको डायरेक्ट अरेस्ट कर सकते हैं। In that cases you do have option of pre arrest bail, that means A B, anticipatory bail. उसके ऊपर हम लोग आगे चर्चा करेंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग यही चर्चा किया, अगर आपको पुलिस स्टेशन से कॉल किया जाए तो आप पुलिस स्टेशन से जो भी पुलिस ऑफिसर आपको कॉल करेगा उस पुलिस ऑफिसर को आप पूछिए कि आपका नाम पे एफआईआर रजिस्टर्ड है, कोई कंप्लेंट रजिस्टर्ड है। अगर है तो 41A का तहत आपका अगेंस्ट में अगर नोटिस नहीं आता है तब आपको अपीयर होने का ज़रूरत नहीं है। 41A सीआरपीसी का तहत वो notice of appearance before the police officer कोई भी, कोई भी पुलिस स्टेशन में हो सकता है within the territory of India. Hope आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।